डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। सामाजिक न्याय का उद्देश्य एक ऐसे समाज को बढ़ावा देना है जो न्यायसंगत हो, विविधता को महत्व देता हो, अपने सभी सदस्यों को समान अवसर प्रदान करता हो और संसाधनों का उचित बंटवारा और समर्थन सुनिश्चित करता हो। विराम। शिक्षा, सामाजिक वर्ग, राजनीतिक संबद्धता, विश्वास या अन्य विशेषताओं सहित कई विविध कारकों में अगर ईमानदारी न बरती जाए तो ये भेदभावपूर्ण व्यवहार को जन्म दे सकते हैं। विराम। खासकर उन लोगों द्वारा जिनके हाथों में कुछ हद तक शक्ति हो सकती है। विराम। वर्तमान समय में हमारे समाज की जो स्थिति है उसमें लोगों के साथ बर्ताव कई बार उनकी सामाजिक स्थिति को देखते हुए किया जाता है। विराम। सभ्य कहा जाने वाला मानव समाज आदमी की स्थिति को देखते हुए उनसे संवाद और व्यवहार के तौर तरीके तय करता है। विराम। अगर कोई व्यक्ति योग्यता में आगे है लेकिन वह धनाढ्य नहीं है तो उसे बेवकूफ़ समझकर उसका समाज में तिरस्कार ही किया जाता है। विराम। यह सरासर गलत है। विराम। किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धनाढ्य और रुतबे को देखकर नहीं, उसकी योग्यता को प्राथमिकता देकर उसके साथ समान व्यवहार करना चाहिए। विराम। पैरा। अस्वाद का आस्वाद पढ़ा। विराम। हम खाने और सोचने का कार्य करने में बाहरी प्रभावों की वजह से एक आदत बना बैठे हैं। विराम। बचपन से हम जो खा रहे हैं वह जीभ ने सत्य मान लिया। विराम। जीभ उसी स्वाद की मांग बार बार करती है। विराम। मसलन केरल के लोगों का नारियल डोसा का स्वाद, बंगाल के लोगों का चावल का स्वाद, मराठी लोगों का बड़ा पाव का स्वाद, उत्तर प्रदेश के लोगों का छोले पूड़ी, बिहार का बाटी चोखा आदि। विराम।
ये सब हमने अपनी रुचि के साथ विकसित किया है। और एक बात राजस्थान का चूरमा बाटी आदि। विराम कई बार यह हमें आदत सी बन गई लगती है। विराम अब एक नई बात अस्वाद की करनी होगी। विराम इसी से भोजन, मन और समाज ठीक रहेगा। विराम अब अस्वाद दरअसल किसी भी चीज़ के प्रति आसक्ति से मुक्ति है। विराम इससे न केवल खान पान संबंधी रूढ़िबद्धता से मुक्ति मिलती, बल्कि जीवन में किसी भी चीज़ के प्रति आसक्ति से विरक्ति का भाव पैदा होता है। विराम पैरा। हाल ही में पूरे विश्व में 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया गया, लेकिन इससे आगे हम इस पृथ्वी को बचाने के लिए क्या उपाय कर रहे हैं। विराम जब से वैश्वीकरण की शुरुआत हुई है पूरा विश्व बाजार में बदल गया। विराम सबको विकास की मनगढ़ंत धारणा से प्रेरित करके उसकी आड़ में प्रकृति से छेड़छाड़ की गई। विराम बाजारवाद ने देशों और उनकी कंपनियों के बीच स्पर्धा को जन्म दिया, जिससे प्रकृति का दोहन किया कि उसका खामियाजा पूरे विश्व को उठाना पड़ रहा है। विराम प्लास्टिक के प्रयोग को रोका नहीं जा रहा है। विराम पर्वतीय क्षेत्रों में मनुष्य को हस्तक्षेपों के चलते आए दिन आपदाओं का कहर बरप रहा है। विराम जलवायु परिवर्तन से पहाड़ी इलाकों के निवासियों में पीने का पानी तक प्राप्त करना दुर्लभ होता जा रहा है। विराम यह आपदा दरअसल हम मनुष्यों के ही देन है। विराम अगर प्रकृति ने अपना प्रभाव दिखाना और तेज किया तो सब आविष्कार धरा का धरा रह जाएगा। विराम पैरा। ईरान और इजराइल के बीच युद्ध की स्थिति बनी, तभी से विश्व के विकसित देश दो खेमों में बंटकर युद्ध को रुकवाने के बजाय भड़काने में लग गए। विराम उनकी नौबत से यह स्पष्ट हो रहा है कि ये विश्व को तीसरे विश्व युद्ध की विभीषिका में धकेलना चाहते हैं। विराम अगर विश्व युद्ध होता है तो विकासशील देशों की बर्बादी का सबब बन जाएगा विराम। विश्व की महाशक्तियाँ चाहती हैं कि उनका वर्चस्व बना रहे, व्यापार चलता रहे विराम। अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर विश्व कल्याण की बात करने वाले देश पर वापसी के बाद अपने स्वर बदल लेते हैं विराम। अगर अत्याधुनिक हथियारों के इस दौर में विश्व युद्ध होता है तो यह दुनिया के हर प्राणी के लिए महाविनाशक साबित होगा और इससे हासिल कुछ नहीं होगा विराम। अंत में रास्ता आपसी समझ तथा बातचीत से ही निकलेगा विराम। फिर क्यों न कट्टरपन को त्याग कर युद्ध को टालने के प्रयास किए जाएं विराम। पैरा। संसार गतिमान है और उससे भी अधिक गतिमान है मानव का मन, जो विविध क्रियाकलापों में अलग अलग संदर्भों में उपजे विचारों में संलग्न रहता है विराम। एक पल में एक स्थान पर है और दूसरे ही पल सुदूर यात्रा कर आता है विराम। इस यात्रा के दौरान वह न जाने कितने ही ताने बाने बुन लेता है विराम। जबकि किसी छोटी सी बात पर तो कई बार बड़ी बड़ी बातों से प्रभावहीन रहता है विराम। सूर्य की पहली किरण निकलने से लेकर रात्रि में प्रभावहीन रहता है विराम। सूर्य की पहली किरण निकलने से लेकर रात्रि में नींद में डूब जाने से पहले तक मन न जाने कितनी ही घटनाओं और वास्तविक वार्ताओं में सम्मिलित होता है और उनका प्रभाव या कुप्रभाव भी झेलता है विराम। कई बार इन दोनों ही परिणामों का सामना तो लोग करते हैं, मगर इनके कारणों या स्रोत पर गौर करना या तो जरूरी नहीं समझते या फिर कारण खोज नहीं पाते विराम। नतीजतन हर अगली बार वैसे ही परिस्थितियां होने पर परिणाम भी लगभग वही होता है विराम। मन मनुष्य की जीवन शैली और व्यवहार को निर्धारित करता है विराम। मन अच्छा और शांत होगा तो निर्णय लेने की क्षमता भी दृढ़ होगी विराम। उचित और अनुचित का विचार कर उसमें फर्क कर पाना और उसके मुताबिक निर्णय लेना आसान हो सकेगा विराम। पैरा।
कुछ गिने चुने मामलों को आधार बनाकर किसी देश की मंशा पर सवाल नहीं उठाया जा सकता विराम वह भी तब जब भारत सरकार हिंसा से प्रभावित तबकों की सुरक्षा के लिए हर ज़रूरी कदम उठाती है विराम इस तरह नाहक दखलंदाजी की वजह से अगर भारत की छवि पर असर पड़ता है तो उसकी भरपाई कौन करेगा विराम यह बेवजह नहीं है कि गुरुवार को भारत के विदेश मंत्रालय ने अमेरिकी रपट को बेहद पक्षपातपूर्ण करार दिया और कहा कि इसके जरिए देश की नकारात्मक छवि पेश की जा रही है और यह भारत के प्रति खराब समझ को दर्शाता है विराम विचित्र है कि दुनिया भर में इस तरह की आवाज़ें उठती रही हैं कि अमेरिकी नीतियों की वजह से कई देशों में मानवाधिकारों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है विराम मगर आए दिन किसी अमेरिकी समूह की ओर से मानवाधिकारों का सवाल उठाकर विकासशील देशों को कटघरे में खड़ा किया जाता है विराम समाप्त।